नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन बहुत बड़ी खबर देने जा रहा हूं जो भारतीय वायुसेना को लेकर सामने आई हैं और तीनों खबरें सुपर इंपोर्टेंट है। लेकिन ये खबर भारत के लिए खुशखबरी है या दुख खबरी है, वो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा खबर सुनने के बाद। तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहली खबर निकलकर सामने आई है भारत के मिग 21 बाइसन लड़ाकू विमानों को लेकर। आप सभी जानते हैं कि ये लड़ाकू विमान पिछले कुछ सालों में इतना क्रैश हुआ है कि दुनिया भर में इसे अब फ्लाइंग कोफिन कहना शुरू कर दिया गया है। मतलब कि एक उड़ता हुआ ताबूत जिसमें मुर्दों को रखा जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये लड़ाकू विमान 60-70 साल पुराना है, यानी कि अब से करीबन 20-25 साल पहले इसका इस्तेमाल पूरी तरीके से बंद हो जाना चाहिए था। यानी कि सन 2000 के बाद तो इसे उड़ाना बिल्कुल बैन कर देना चाहिए था, क्योंकि ये बहुत पुराना हो चुका है, ये उड़ने लायक स्थिति में नहीं है। लेकिन दुनिया के कुछ देश ऐसे हैं जो इसे अपडेट करके इसमें कुछ नई नई चीज़ें लगाकर इसका इस्तेमाल करते रहते हैं। उन्हीं में से एक देश है भारत। आप जानकर हैरान होंगे कि हम मिग 21 बाइसन के one of the largest operator हैं। हम सबसे ज़्यादा इस्तेमाल मिग 21 करते हैं। यहाँ तक कि जिस रूस से हमने इसे खरीदा था उससे भी ज़्यादा इस्तेमाल हम मिग 21 का करते हैं। और इसका रिजल्ट क्या निकला? तो रिजल्ट ये है कि पिछले कुछ सालों का आप आंकड़ा उठाकर देख लीजिए, एक भी साल ऐसा नहीं गया जब मिग 21 क्रैश ना हुआ हो। ये हमेशा हमारे पायलट के लिए एक बड़े खतरे की घंटी रहा है और सबसे ज्यादा जान हमारे पायलट की इसी लड़ाकू विमान ने ली है। यहां तक कि पिछले कुछ सालों में दुश्मन की वजह से जितने हमारे पायलट शहीद नहीं हुए, उतने इसे उड़ाते हुए शहीद हो चुके हैं। ये हमारे लिए इतना ज्यादा घातक है, लेकिन फिर भी हम इसे क्यों उड़ाते हैं? क्योंकि हमारी मजबूरियां हैं। इस समय भारतीय वायुसेना के पास 31 लड़ाकू विमानों की स्क्वाड्रन है, जिनमें से हमने दो स्क्वाड्रन जो मिग 21 की थी वो पिछले दो सालों में रिटायर भी कर दी हैं। इसकी वजह से हमारे पास लड़ाकू विमानों की कमी है, क्योंकि कायदे से हमारे पास करीबन बयालीस स्क्वाड्रन लड़ाकू विमान होने चाहिए थे। एक स्क्वाड्रन में 16 से लेकर 18 लड़ाकू विमान होते हैं, यानी कि हमें मोटा मोटा अगर आप देखें तो करीबन 150 से 200 लड़ाकू विमानों की कमी है। अब आप खुद सोचिए कि ऐसे टाइम में जब चीन और पाकिस्तान हम पर प्रेशर डाल रहे हैं, हमारे पास ऑलरेडी 200 लड़ाकू विमानों की कमी है, तो ऐसी स्थिति में हम और लड़ाकू विमानों को कैसे रिटायर कर सकते हैं? मिग 21 इस समय हमारी मजबूरी बन चुका है और इसीलिए ना चाहते हुए भी वायुसेना इसे उड़ाती है। लेकिन हाल ही में एक ऐसी घटना घटी जिसने भारत सरकार तक को हिला दिया। दरअसल राजस्थान के भरतपुर में एक मिग 21 क्रैश कर गया और उसमें पायलट की जान तो बच गई, लेकिन जो वो लड़ाकू विमान था वो एक रिहायशी इलाके में जाकर गिरा जिसमें कई नागरिकों की जान चली गई। यानी कि वो मिग 21 जो अभी तक सिर्फ पायलट की जान लेता था, अब वो आम नागरिकों पर भी भारी पड़ रहा है। इसी कारण से अब भारत सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। दरअसल कुछ ही देर पहले खबर निकलकर सामने आई है कि भारत सरकार इस समय जितने भी मिग 21 हमारी वायुसेना में शामिल है सबको ग्राउंडेड करने जा रही है। फिलहाल ये फैसला टेम्पररी है, मतलब कि ये देखा जाएगा ग्राउंडेड करके कि इन लड़ाकू विमानों में क्या कमी है। और साथ ही ये भी खबर आई है कि भारतीय वायुसेना में अब करीबन 50 से ज्यादा जो मिग 21 हैं उन्हें रिटायर कर दिया जाएगा आने वाले दो सालों में, और जो कुछ लड़ाकू विमान ढंग की स्थिति में होंगे सिर्फ उन्हें ही उड़ाया जाएगा। अब ये खबर हमारे लिए अच्छी है या बुरी, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा। अच्छी खबर इसलिए है क्योंकि हमारे पायलट की अब कम जाने जाएंगी, और बुरी खबर इसलिए है क्योंकि हमारे लड़ाकू विमानों में 50 से ज्यादा लड़ाकू विमान और कम हो जाएंगे, यानी कि अब लड़ाकू विमानों की कमी 250 तक पहुंचेगी। लेकिन खबर यही नहीं रुकती। अब मैं आपको बताता हूं दूसरी मेन खबर जो मिग 29 लड़ाकू विमानों को लेकर आई है। दरअसल दूसरी खबर यह है कि भारत सरकार ने फैसला लिया है कि हमारी सेनाओं के पास करीबन तीन स्क्वाड्रन मिग 29 लड़ाकू विमान भी हैं जो काफी पुराने पड़ चुके हैं, इसीलिए आने वाले पांच सालों में उन्हें भी पूरी तरीके से रिटायर कर दिया जाएगा। यानी कि कम से कम मिग 29 का हाल अब मिग 21 जैसा नहीं होगा, उन्हें टाइम पर रिटायर किया जाएगा। अब बढ़ते हैं तीसरी खबर की तरफ जो आई है जैगवार लड़ाकू विमानों को लेकर। दरअसल रिपोर्ट ये निकलकर सामने आई है कि जो जैगवार स्ट्राइक लड़ाकू विमान भारतीय वायुसेना में शामिल हैं इन्हें भी पूरी तरीके से रिटायर कर दिया जाएगा 2027 तक। यानी कि एक तरफ तो अच्छी बात यह है कि भारतीय वायुसेना में जितने भी पुराने लड़ाकू विमान हैं सबको रिटायर किया जा रहा है, क्योंकि हम नहीं चाहते कि फ्रिंज और घटिया क्वालिटी के लड़ाकू विमान हमारे पास रहे। लेकिन अब बुरी खबर यह है कि इनकी जगह भरेगा कौन, क्योंकि जब इन्हें रिटायर कर दिया जाएगा तो कम से कम 300 से लेकर साढ़े तीन सौ लड़ाकू विमानों की कमी भारतीय वायुसेना को पड़ने वाली है। हालांकि इन फैसलों से एक संदेश ये भी मिल रहा है कि आने वाले एक से लेकर डेढ़ सालों में भारत सरकार कोई नया लड़ाकू विमान खरीदने के लिए डील कर सकती है। कम से कम 100 लड़ाकू विमान हमें तुरंत चाहिए और भारत सरकार इसको लेकर चुपचाप काम भी कर रही है। हालांकि इसको लेकर जो भी अपडेट आएंगी मैं तुरंत आपको उससे अवगत करा दूंगा। इस पूरे मामले पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.